हेलो दोस्तों, आज हम अपनी क्लास सिक्स RD Sharma के एक्सरसाइज 15.1 करेंगे। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि identify parallel line segments shown in the figures, यानी फिगर्स में जो पैरेलल लाइन सेगमेंट दिखाए गए ना, हमें वो बताने कि कौन से हैं। तो हम सबसे पहले इसके फिगर्स देखेंगे। ये हमारे पास इसके फिगर्स हैं। अब देखो जैसे फर्स्ट फिगर है, इसमें हमारे पास कौन सी लाइन है जो वो पैरेलल दिख रही हैं, डी ई लाइन बी सी के पैरेलल। तो हम क्या लिखेंगे, डी ई लाइन, ये पैरेलल के निशान होते हैं ऐसे बी सी, ठीक है। इसमें ए बी जो है वो सी डी के पैरेलल है, तो हम लिखेंगे A B parallel to C D and A D जो है वो किसके पैरेलल दिख रही है, बी सी के, तो हम लिखेंगे A D parallel B C. Third देखो इसमें भी ए बी जो है वो डी सी के पैरेलल लग रही है, तो हम ए बी जो है वो पैरेलल हमारे पास डी सी, और जो बी सी है ये पैरेलल है ए डी के, तो सेकंड हमारे पास क्या हो जाएगा, B C parallel A D. इसमें देखो ये वाली जो लाइन है ये क्या है, इसके पैरेलल है, यानी पी क्यू जो है वो पैरेलल किसके है, टी एस के। ये वाली लाइन इसके पैरेलल है। पैरेलल लाइंस कौन सी होती है जो अगर आगे कभी बढ़ा भी जाएं तो वो कभी भी आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट ना करे। तो क्यू आर क्या हो जाएगी हमारे पास पैरेलल यू टी के, और जो एस आर है वो किसके हो जाएगी, यू पी के। तो एस आर पैरेलल है हमारे पास यू पी। इसी तरीके से ये वाली जो है वो, ये देखो ये वाली लाइन इसके पैरेलल भी है और इसके भी पैरेलल, तो हम क्या लिख सकते हैं, A B parallel C D parallel E F, ठीक है, ये तीनों लाइन आपस में पैरेलल हैं। उसके बाद बी सी जो है वो ए डी के पैरेलल है और सी एफ जो है वो डी ई के पैरेलल है, तो हम लिखेंगे B C parallel A D and C F parallel D E. यहाँ कौन सी पैरेलल लग रही है, ये वाली इसके पैरेलल, यानी E F parallel to B C, तो E F parallel to B C. ये वाली लाइन इसके पैरेलल, यानी D F parallel to B A, D F parallel to B A. और तीसरी कौन सी बची हमारे पास, A C parallel to E D, तो A C parallel to E D. तो ये थी हमारी सारी पैरेलल लाइंस। अब इसी तरह सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है, name the pairs of all possible parallel edges of the pencil box whose figure is shown below. इसका क्या मतलब है कि हमें जो ये पेंसिल बॉक्स दिया गया है ना, इसमें हमें सारे पैरेलल edges बताने हैं, ठीक है। पैरेलल edges का मतलब क्या है कि पैरेलल किनारे कौन से, यानी कौन सा किनारा किसके पैरेलल है। तो हम सबसे पहले इस लाइन को लेते हैं, ये ए बी, तो हमारे पास जो ए बी है वो किसके पैरेलल है। अब ये वाली लाइन जो वो इस पिछली वाली लाइन के भी पैरेलल है, यानी ई एच के, और किसके पैरेलल है, ये वाली लाइन जो वो इसके पैरेलल है, जी एफ के।
तो जी एफ के भी पैरेलल होगी। ये वाली लाइन जो वो इसके भी पैरेलल है डी सी के, तो यहाँ पर क्या आ गया डी सी, यानी ये लाइन इसके भी पैरेलल है, ये वाली इसके पैरेलल है और ये वाली इसके पैरेलल है। अब इधर से आया ए एच, तो ये है हमारे पास ए एच। अब ए एच किसके पैरेलल है, जी डी, तो ये वाली लाइन हमारे पास इसके पैरेलल है और ये वाली लाइन हमारे पास, यानी ये जो एजेस है ये इसके पैरेलल, तो ये क्या हो गया पैरेलल में हमारे पास सी एफ। उसके अलावा ये वाला इसके पैरेलल है, ये है बी ई। अब उसके बाद हमारे पास बचा ए डी, ये ए डी जो ये हमारे पास जी एच इसके पैरेलल है और जो जी एच है वो हमारे पास ई एफ इसके पैरेलल है और ई एफ बी सी के पैरेलल है। तो हम क्या लिखेंगे, A D parallel to G H parallel to E F parallel to B C. तो यही हमें इस क्वेश्चन में बताना था कि कौन सी एच किसके पैरेलल है, जो कि हमने बता दी है। थर्ड क्वेश्चन कहता है इन फिगर, अब ये जो फिगर दिया हुआ है इसमें do the segments A B and C D intersect, क्या ए बी और सी डी सेगमेंट इंटरसेक्ट कर रहा है? इंटरसेक्ट का मतलब है एक दूसरे को कट करना, तो क्या ये कहीं पे कट कर रहे हैं? ये तो कहीं पे मिल भी नहीं रहे हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नो। लेकिन हमें ये पता है कि ये कट कर सकते हैं। अगर मान लो हम इसको आगे ऐसे बढ़ा दे, इस लाइन को ऐसे ऐसे, और इसको भी आगे ऐसे ऐसे बढ़ा दे, तो ये कट कर सकते हैं ना। तो हम क्या लिखेंगे कि ये कट नहीं कर रहे हैं, अभी नहीं कट कर रहे हैं, लेकिन अगर इनको आगे एक्सटेंड किया जाए, बढ़ाया जाए, तो ये आपस में कट कर देंगे। तो हम यहाँ पर आंसर ये लिखेंगे, no A B and C D do not intersect, कि ये आपस में इंटरसेक्ट नहीं करते, कट नहीं करते, but they can intersect if extended further, लेकिन ये कट कर सकते हैं अगर इनको आगे बढ़ाया जाए। अब क्वेश्चन हमारा आगे भी कुछ कह रहा था, कहता है आर दे पैरेलल, कि क्या ये लाइनें पैरेलल हैं? हमारे पास पैरेलल वो लाइनें होती हैं जिनका दोनों का डिस्टेंस हर जगह सेम हो। अब देखो यहाँ तो डिस्टेंस जो वो इतना ज़्यादा है, यहाँ डिस्टेंस जो वो इतना कम हो गया, कम हो रहा है ना डिस्टेंस, तो इसका मतलब क्या है कि ये दोनों लाइनें पैरेलल भी नहीं है। तो हम क्या लिखेंगे इसमें आंसर में कि ये दोनों लाइनें पैरेलल नहीं हैं। क्यों? क्योंकि इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो हर जगह सेम नहीं है, कॉन्स्टेंटली बदल रहा है। तो ये हमारा हो गया आंसर, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर, ऐसे हम लिख देंगे। नेक्स्ट आता है ट्रू और फॉल्स। अब कहता है कि अगर दो लाइनें जो हैं वो सेम प्लेन के ऊपर हैं, वो इंटरसेक्ट भी नहीं करती, तो वो पैरेलल होंगी। इसका आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, ट्रू। इसका मतलब अब क्या है, कहता है कि अगर मान लो ये एक सेम प्लेन है और इस पर जो है वो को दो, कोई दो लाइनें, लाइन क्या होती है जो कि आगे बढ़ाई जा सकती है, कितनी भी बढ़ाई जा सकती हैं। कहता है जो कहीं भी आपस में कट नहीं करती वो कौन सी होती है लाइनें, पैरेलल। तो बिल्कुल सही बात है, वो लाइनें कैसी होती है हमारे पास, पैरेलल।
अब सेकंड कहता है कि distance between two parallel lines are not same everywhere. कहता है दो पैरेलल लाइन के बीच में ना हर जगह डिस्टेंस सेम नहीं होता, तो हमें पता है कि सेम होता है, इसका मतलब ये स्टेटमेंट क्या दी हुई है, गलत। अब एक कहता है कि अगर एम लाइन एल लाइन के ऊपर परपेंडिकुलर है, मान लो ये लाइन एम है, ये लाइन एल है, और कहता है कि एन भी जो है वो परपेंडिकुलर है, यानी कि ये मान ले हमारे पास एन और ये एल ऐसे बढ़ा दी, और एम और एन इक्वल नहीं है, ये देखो अलग अलग होगी ना, तो ये कहता है कि एम और एन पैरेलल है, तो अगर ऐसा है कि भाई ये इस पर भी परपेंडिकुलर है और इस पर परपेंडिकुलर है, तो इसका मतलब ये होता है कि ये पैरेलल है, मतलब ये ट्रू है। नेक्स्ट कहता है कि अगर दो नॉन इंटरसेक्टिंग coplanar rays हैं वो पैरेलल होती हैं, तो ये बोल रहा है कि इंटरसेक्टिंग, मान लो ये हमारे पास एक पेज है, ये रे हमने एक ऐसे बना दी, एक रे ऐसे बना दी, क्या ये दोनों पैरेलल लग रही हैं और एक ही प्लेन पर हैं, तो इसका मतलब आंसर क्या है इसका, फॉल्स, नहीं ये पैरेलल नहीं है क्योंकि डिस्टेंस सेम नहीं है। अब इस फिफ्थ कहता है कि अगर ए बी रे पैरेलल है एम लाइन के, सेगमेंट ए बी, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगी, ट्रू। कहता है कि ए बी रे जो है वो अगर पैरेलल है तो उसकी जो लाइन है वो ए बी सेगमेंट, मान लो ये है रे ए बी, ये सेगमेंट हो गया इतना, मतलब बी का मतलब है कि आगे बढ़ा सकते हैं, और इसको हमने इतना सेगमेंट मान लिया। कहता है कि अगर ये रे पैरेलल है एम लाइन के, तो क्या ये सेगमेंट भी पैरेलल होएगा, तो ये है हमारा ट्रू। अब नेक्स्ट में क्या कहता है कि अगर A B line M line के पैरेलल है, मान लो ये हमारे पास कोई ए बी लाइन है, ये एम के पैरेलल है, तो कहता है कि जो लाइन सेगमेंट ए बी होगा यानी कि इसका छोटा पार्ट होगा इतना सारा, क्या ये भी इसके पैरेलल है? अगर पूरी लाइन पैरेलल है तो छोटा पार्ट भी उसके पैरेलल होगा, मतलब ये भी हमारे पास क्या हो गया, ट्रू। इसमें और इसमें सिर्फ इतना डिफरेंस है, यहाँ रे दिया हुआ है और यहाँ लाइन दिया हुआ है। अब कहता है कि कोई भी दो पैरेलल लाइन जो वो आपस में कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती, तो ये हमारे पास बिल्कुल सही है। वो इंटरसेक्ट क्यों नहीं करती, क्योंकि वो आपस में उनके अंदर कोई भी डिस्टेंस सेम रहता है, यहाँ भी डिस्टेंस सेम, यहाँ भी सेम, यहाँ भी सेम, तो वो आपस में कट नहीं करती। अब कहता है every pair of line is a pair of coplanar line. कहता है कितने भी लाइन के पेयर हो वो हमेशा कोप्लानर होंगे, यानी एक ही प्लेन पर लाई करेंगे, तो ये तो बिल्कुल भी ट्रू नहीं है, तो ये क्या हो गया हमारे पास, फॉल्स। क्योंकि हो सकता है कि एक पेयर जो वो इस पर लाई, लाई करता है और एक पेयर जो वो इस पर लाई करता है, तो ये अलग अलग हो गए ना, तो ये फॉल्स हो गया हमारे पास। इसने बोला था कि एक ही प्लेन पर सारी लाइनें लाई करेंगी। कहता है two line perpendicular to the same line are parallel, कि भाई अगर दो लाइनें हैं एक ही लाइन के परपेंडिकुलर है तो वो पैरेलल होएंगी, तो ये ट्रू है। इसका क्या मतलब है कि अगर दो लाइन है वो एक लाइन के परपेंडिकुलर है, मान लो ये दो लाइनें हैं एम और ये एन, ये इसके भी परपेंडिकुलर है और इसके परपेंडिकुलर है, ये एल है, तो ये क्या आएंगे आपस में दोनों लाइनें पैरेलल। ये हमने पीछे किया था ना ऐसे ही वाला, ये वाला, तो यहाँ पर हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, ट्रू। अब कहता है एक लाइन जो वो परपेंडिकुलर है दो लाइन के, तो वो दूसरे के भी क्या होएगी, परपेंडिकुलर होएगी, तो ये भी हमारे पास क्या है, ट्रू।
कहता है कि अगर ये लाइन जो है, इसमें ये बोला गया है इस लास्ट वाले पॉइंट में कि अगर एक लाइन इसके पैरेलल है, सॉरी इसके परपेंडिकुलर है, यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बना रही है, परपेंडिकुलर वो होती है जो 90 डिग्री का एंगल बनाती है, और कहती है कि वो दूसरे के ऊपर भी 90 डिग्री का, और ये वाली जो लाइन है वो इसके पैरेलल है, तो क्या ये इसके यहाँ पर भी 90 का बनाएगी? तो बिल्कुल बनाएगी। अगर कोई दो लाइनें पैरेलल हैं, उनके ऊपर तीसरी लाइन एक जगह 90 डिग्री का एंगल बना रही है तो दूसरी जगह भी 90 डिग्री का एंगल ही बनाएगी। इसने यही पूछा था, इसने ये बोला था कि भाई ये लाइन अगर यहाँ 90 डिग्री का एंगल बना रही है और ये वाली जो लाइन है ये इसके पैरेलल है, तो क्या ये 90 डिग्री का एंगल यहाँ भी बनेगा? तो बिल्कुल बनेगा। तो यहाँ पर आएगा ट्रू, और इसी के साथ हमारी एक्सरसाइज होती है कंप्लीट।